हेलो एवरीवन, उम्मीद करता हूँ कि आप सब अच्छे होंगे और अभी सेफ होंगे। तो आज के इस वीडियो का जैसा आपने टाइटल और थंबनेल पढ़ लिया होगा कि कैसे हम crypto करेंसी मार्केट से daily 50 to 100 dollar, 20 dollar जैसे आपकी कैपिटल हो उस हिसाब से हम डेली अर्निंग यहाँ पर कैसे कर सकते हैं। आप लोग यहाँ पर यूट्यूब पे काफ़ी सारे सेटअप ढूंढते होंगे, कई लोग ई एम ए फॉलो करते होंगे, एम ए फॉलो करते होंगे, तरह तरह के इंडिकेटर लगाते होंगे। बट मैं आपको बता दूँ कि पर्सनली मैं इंडिकेटर नहीं यूज़ करता हूँ, कोई भी इंडिकेटर पर मैं बिलीव नहीं करता हूँ। जितने लोग मुझे बहुत पहले से फॉलो कर रहे हैं उनको पता होगा, जो टेलीग्राम पर मेरे साथ जुड़े हुए हैं उनको सारी चीज़ें पता होंगी। वहाँ पे मैंने उनको सब कुछ बता रखा है कि किस तरह इंडिकेटर जो होते हैं वो लैगिंग होते हैं, कभी भी मैं एंट्री नहीं लेते। तो यहाँ पर जो मैं आपको सेटअप दूंगा ये इतना इजी सेटअप होगा कि आपने कभी सोचा नहीं होगा कि इतना इजी सेटअप से भी अच्छा खासा यहाँ पे पैसा जो है बन सकता है। लेकिन मैं आपको बता दूं, ट्रेडिंग को आप जितना ईजी रखोगे, जितना आप उसके लॉजिक्स को पकड़ने की कोशिश करोगे, उतना ज़्यादा ईजी होगा आपके लिए पैसा कमाना। यहाँ पर मैं सब कुछ आपको बहुत ब्रीफली एक्सप्लेन करूँगा, मे बी वीडियो थोड़ी सी लंबी हो जाए तो आप लोग वीडियो को पूरा देखना जरूर, आपकी लाइफ में कुछ ना कुछ वैल्यूज़ यहाँ पर ऐड होने वाली है। मैं काफ़ी टाइम से सोच रहा था ये वीडियो बनाने के लिए, बट अभी मार्केट थोड़ी सी डाउन चल रही है तो मुझे लगा कि ये सबसे सही टाइम है वीडियो बनाने का, जिससे जो लोग लॉस में अपना लॉस रिकवर कर सकें। लेकिन इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूंगा कि ये सेटअप जो है, जैसे आप 10 ट्रेड लेते हो, 10 में से 8 या 9 ट्रेड आपकी सही जाएंगी, मे बी आपकी 7 ट्रेड सही जाएं, ठीक है। आपको स्टॉप लॉस जरूर यूज़ करना है, यहाँ पर रिस्क मैनेजमेंट करके चलना है। अगर आपको रिस्क मैनेजमेंट, मनी मैनेजमेंट नहीं पता तो आप मेरी मास्टर ट्रेडर वाली यहाँ पर प्लेलिस्ट में जाओगे तो वहाँ पर आपको कुछ वीडियोज़ मिल जाएंगे जहाँ पर मैंने रिस्क मैनेजमेंट को अच्छे से बता रखा है कि किस तरह आपकी प्रोबेबिलिटी जो होती है फिफ्टी परसेंट से भी अबव होती है, तो आप एक अच्छा खासा पैसा जो है वो किसी भी मार्केट से कमा सकते हो। सबसे अच्छी बात इस सेटअप की ये है कि आप इसको फॉरेक्स में, स्टॉक में, कहीं भी आप यूज़ कर सकते हो। बस यहाँ पर शर्त ये है कि आपको स्टॉप लॉस का यूज़ करना है, इस ट्रेड को आपको फाइंड करना है और इस ट्रेड को करने के लिए आपको यहाँ पर अलर्ट लगा कर रखना रहेगा। ऐसा नहीं कि आपको कंप्यूटर के सामने बैठना पड़ेगा, बट ये ट्रेड लेते टाइम और इस ट्रेड से एग्जिट करते टाइम आपको यहाँ पर कंप्यूटर के सामने होना पड़ेगा। वो आपके एक्सपीरियंस के ऊपर होता है, आपको कितना एक्सपीरियंस है। वीडियो में आगे आप वो चीज़ समझ जाएंगे। तो अभी वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करते हैं और स्टार्ट करते हैं वीडियो को, ठीक है। यहाँ पर मैं आपको 1 2 3 4 कॉइन्स पे मैं आपको एग्जाम्पल दिखाने वाला हूँ और एक कॉइन का मैं एग्जांपल जो आपको दिखाऊंगा वो अभी मार्केट में वैलिड होगा। जहां तक ये वीडियो कल अपलोड होगी तो वो एग्जांपल जो है वैलिड होगा, तो उसको जाकर आप ट्राई कर सकते हैं। तो सबसे पहले उसी एग्जांपल से शुरू करते हैं, ठीक है। सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर चार्ट लेना है। इसमें आपको जो टाइम फ्रेम रखना है 4 आवर्स से नीचे रखना है, 2 आवर्स 1 आवर से लेके आप 13 मिनट 15 मिनट तक भी रख सकते हो। मैं कहता हूँ अगर आपको बहुत आप स्कैल्पर हो तो आप 15 मिनट का चार्ट भी यूज़ कर सकते हो। अगर आपको यहाँ पे technical analysis का टी भी नहीं आता है, आपको सिर्फ 2 लाइन प्लॉट करना आती है, आपको लॉजिक थोड़ा समझ में आता है, तो डेफिनेटली आप एक अच्छा खासा पैसा जो है मार्केट से कमा सकते हो। तो मैं आपको बता देता हूँ कैसे वर्क करेगा। आपको क्या देखना है, मार्केट में एक बहुत बड़ा मूव हुआ हो, फिर चाहे वो अप साइड हो या डाउन साइड हो, आप देख सकते हो दो कैंडल्स में प्राइस जो है नीचे से कितना ज़्यादा यहाँ पर पंप कर गया।
अब आप देखो इसके बाद मार्केट जो है पूरी तरीके से साइडवेज हो गई है, ठीक है। अब यहाँ पे मार्केट ना तो ऊपर जा रही है ना तो नीचे जा रही है। अगर यहाँ पे स्टॉक मार्केट होता तो यहाँ पे हम वन और टू परसेंट का यहाँ पे फ़र्क लेकर चलते। अगर ये फॉरेक्स मार्केट होती तो जीरो पॉइंट फाइव परसेंट तक में हम इसको वैलिड समझते, लेकिन ये यहाँ पर crypto मार्केट है तो crypto मार्केट में पाँच सात परसेंट का मूव कुछ नहीं होता। जैसा हम देख सकते हैं फाइव परसेंट का मूव है ये। अब आपको क्या करना है, इसका जो हाई है और इसका जो लो है, ठीक है, ये जो वॉलेटाइल मार्केट है इसको आपको मार्क कर लेना है। अब आप इसमें अपने हिसाब से ले सकते हो, अगर आप चाहो तो इसकी जो यहाँ पर शेडो है वो भी ले सकते हो, आप बॉडी टू बॉडी चाहो तो वो भी ले सकते हो। इतनी बड़ी विक है तो पूरा कंसिडर करने की यहाँ पर कोई ज़रूरत नहीं है। मैं आप लोग के लिए कहूँगा कि अगर आप लोग यहाँ पर बिगनर हो तो आप यहाँ पे जो रेक्टेंगल बॉक्स होता है इसका आप यूज़ करो, इसको पूरे बॉक्स के अंदर ले आओ, ठीक है। इसको आप बॉक्स के अंदर लाते हो, मैं यहाँ पे जो ड्राइंग्स है थोड़ी सी क्लियर कर देता हूँ। मैं देखिए वीडियो को थोड़ा लंबा रखने की कोशिश करूँगा, वीडियो लंबा हो जाता है तो आप लोग इतना माइंड मत कीजिएगा। यहाँ पर आप इसको बॉक्स के अंदर ले आइए, ठीक है। अब आपको क्या करना है कि जो इसका हाई है, ठीक है, यहाँ पर आपको एक अलर्ट सेट कर देना है। यहाँ पर आपको जाना है इस जगह पर, जैसे मान लीजिए फाइव फोर्टी फाइव हाई है, यहाँ पर आप क्लिक करोगे, यहाँ पे आप एक अलर्ट लगा दो, ठीक है। एक जो यहाँ पर इसका लो है, इस लो पर आप अलर्ट लगा दो। अब आपको क्या करना है, जब भी मार्केट में ये लेवल क्रॉस होगा या फिर नीचे वाला लेवल क्रॉस होगा, आपको वहाँ पर ट्रेड ले लेनी है। अगर नीचे का लेवल क्रॉस होता है आपको शॉर्ट कर देना है, ऊपर का लेवल क्रॉस होता है आपको लॉन्ग कर देना है। अब बात आती है स्टॉप लॉस की। अगर आप टू आवर टाइम फ्रेम पे ट्रेड ले रहे हो तो आपको स्टॉप लॉस जो है वो बड़ा हो जाएगा। मैं आपको बताऊंगा आगे वीडियोस में कि स्टॉप लॉस को आपको छोटा किस तरह करना है, आपको किस तरह ट्रेड करना है, किस टाइम फ्रेम पे आपको यहाँ पर अपनी ट्रेड लेनी है। बस इंपॉर्टेंट ये है कि ये लेवल क्रॉस होना चाहिए। अब यहाँ पर दो चीज़ें निकल कर आती हैं। पहला, लोग यहाँ पर पूछेंगे सर यहाँ पर इंडिपेंडेंट कैंडल जो है वो ऊपर फॉर्म होनी चाहिए तब हम लें, या फिर इसको प्राइस निकलते ही ले लो। तो मैं कहूँगा कि प्राइस जब निकलेगा आप उसी टाइम पर ले सकते हो। स्टॉप लॉस बस आपका यहाँ पर है, थोड़ा सा नज़दीक नहीं होना चाहिए, थोड़ा सा नीचे होना चाहिए। वो आप आगे वीडियो में समझ जाओगे, थोड़ा सा लंबा टॉपिक हो जाएगा, बट आप अच्छे से एक बार समझ गए तो आपको किसी से किसी पूछने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप अपना चार्ट गंदा नहीं करोगे, आप छोटे से यहाँ पे फॉर्मूले के साथ अच्छा खासा पैसा जो है बना पाओगे। तो ये सेटअप उम्मीद करता हूँ कि अभी आपको समझ में आ गया होगा। आगे मैं चार्ट पे समझाता हूँ आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा। चलते हैं सोल के चार्ट पे, ठीक है। यहाँ पर आप देखो ये सेटअप हमको यहाँ पर देखने को मिला। विक्स को हम यहाँ पर कंसीडर नहीं करेंगे। मान लीजिए आपने यहाँ पर इस चार्ट को यहाँ से यहाँ तक बनाया, ठीक है, ये फोर आवर का चार्ट है। हम इसको थोड़ा सा यहाँ पर डाउन जाते हैं। डाउन जाने से पहले यहाँ पे मैं एक हॉरिजॉन्टल रे लगा लेता हूँ इस जगह पर। उसके बाद हम चलते हैं टू आवर्स पर। मैंने हॉरिजॉन्टल रे इसीलिए लगाई क्योंकि यहाँ पर जब हम करेंगे पीछे तो ये इस तरह हो जाएगा, ठीक है। हम यहाँ पर सोल के चार्ट में देखते हैं, यहाँ पर हमें क्या दिख रहा है मार्केट में। हम इसको थोड़ा सा डाउन कर लेते हैं। यहाँ पे हमें दिख रहा है कि मार्केट ने बहुत बड़ा अपसाइड मूव लिया था। यहाँ पे तीन कैंडल्स के अंदर बहुत बड़ा ऊपर गया था। चौदह तारीख को हम देख सकते हैं। फिर चौदह तारीख से लेके उन्नीस तारीख तक मार्केट ने कोई खास मूव हमें नहीं दिया है। मान लीजिए हम यहाँ पर प्राइस एक बार निकलता है, हम इसको ट्रेड करते हैं, यहाँ पर हम ट्रेड करने की कोशिश करते हैं, यहाँ पर हमारा स्टॉप लॉस होता है, ठीक है। जैसा मैंने आपको बताया आपका स्टॉप लॉस भी हिट होगा। यहाँ पे मार्केट इसको निकली, ये गया दो परसेंट का मूव लिया हमने। यहाँ पर स्टॉप लॉस जो रखा था zero point six five percent का हमारा स्टॉप लॉस था, ठीक है। अभी मैं इसको छोटे टाइम फ्रेम पे जाके दिखाता हूँ आपको, आप और अच्छे से समझ पाओगे।
तो वीडियो में भी थोड़ा सा लंबा हो जाए, बट आप लोग को अगर कुछ नया सीखने को मिल रहा है तो मेक श्योर आप वीडियोस को लाइक कर दीजिएगा। मैं और भी सेटअप्स हैं मेरे पास जिसके मैं वीडियो लेकर आऊँगा, तो आप लोग के सपोर्ट के ऊपर है कि आप लोग कितना अच्छा सपोर्ट करते हो। अब आप देखो, ठीक है, यहाँ से प्राइस बाहर निकलने की कोशिश कर रहा है। आपको इन विक्स पे कभी भी ट्रेड नहीं लेनी है। एक कैंडल जो यहाँ पे वॉल्यूम दिखा रही हो मैं, ठीक है, यहाँ से प्राइस ऊपर जाने की कोशिश किया। अब मान लीजिए आपने ट्रेड यहाँ पर ली, ठीक है, जो लास्ट स्विंग होगा, आप छोटे टाइम फ्रेम पर आ गए एक घंटे के, जो लास्ट स्विंग होगा आप देख सकते हैं 2.27%, यानी आपने अगर 5x के लेवरेज से ट्रेड ली तो आपका यहाँ पे 10 टू 20% का लॉस होने वाला है, 10 टू 15% का लॉस, ठीक है। आप यहाँ पर स्टॉप लॉस लगाओगे तो। अब यहाँ पर अगर आपने ट्रेड ले ली इस जगह पर तो ये प्राइस इसके बाद ऊपर गया, 2% तक ऊपर गया, आपका रिस्क टू रिवॉर्ड 1 1 का यहाँ पे मेंटेन हुआ। अगर आप चाहते, अगर आप थोड़े से फास्ट ट्रेडर हो तो आप अपने एंट्री प्राइस से थोड़ा सा नीचे आप यहाँ पर कहीं स्टॉप लॉस लगा दोगे तो आपका सिर्फ 5 से 10% का लॉस होगा अगर ये ब्रेकआउट फेल हो जाता तो। मान लीजिए ब्रेकआउट फेल हो गया, ठीक है, अभी आपको ट्रेड नहीं करना है, अभी आपको वेट करना है, ठीक है। आपने दोनों साइड पे यहाँ पे अलर्ट लगा के रखा था, एक अलर्ट आपका यहाँ पर था, ठीक है, और एक अलर्ट आपका यहाँ पर था, ठीक है। आपने दोनों साइड अलर्ट लगा कर रखा था। अभी प्राइस थोड़ा नीचे आ गया। अब आप देखो दोबारा नीचे से प्राइस टच हुआ, अब प्राइस यहाँ से ऊपर जा रहा है, आपने दोबारा यहाँ पर अलर्ट लगाया है, प्राइस यहाँ से क्रॉस होता है, जो आप अपना स्टॉप लॉस देते हो, आप मान लीजिए यहाँ पे आपने ट्रेड ली, आपने जो अपना पिछली कैंडल के नीचे आपने स्टॉप लॉस दिया, 2% का आपने स्टॉप लॉस दिया, ठीक है। अब आप यहाँ से रिस्क टू रिवॉर्ड अपना देखते जाओ कि आपको कितना अच्छा यहाँ पे रिवॉर्ड मिलता है। आपको इंस्टेंट यहाँ पर अगर आप यहाँ वॉलेटाइल मार्केट से पहले भी देखते हो 5% का आपको रिवॉर्ड मिल गया, वन रेशियो थ्री का आपको यहाँ पे रिवॉर्ड मिल गया। अगर आप थोड़ा सा होल्ड करते हो, मान लीजिए कैंडल इतनी ऊपर बनी है एक घंटे में, आप इस कैंडल के बिलो अपना स्टॉप लॉस रखते हो तो आपको इतना बड़ा मूव और मिलता है, ठीक है। आप देखो यहाँ पे कितना बड़ा मूव आपको 15% का मूव देखने को मिला पूरे एक दिन के अंदर। एक घंटे की एक कैंडल है, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12, 12 घंटे के अंदर आपका यहाँ जो इन्वेस्टमेंट होगी, आपको अगर 10% का मूव मिला आपको 50% का प्रॉफिट हो जाएगा। आपने प्रीवियसली 10% का लॉस किया, आपके पास मनी मैनेजमेंट था, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आपने अगली ही ट्रेड में उसको रिकवर कर लिया, ठीक है। कोई भी दुनिया का आप सेटअप लगा लोगे वहाँ पे आपका स्टॉप लॉस जरूर हिट होगा, इस बात को आप जान लीजिए। कितना भी बड़ा से बड़ा ट्रेडर हो, अगर वो बोलता है कि मेरा स्टॉप लॉस नहीं हिट होता है तो मतलब वो झूठ बोल रहा है, ठीक है। हम लोग यहाँ पे ट्रेडिंग करते हैं, डेली स्टॉप लॉस हिट होते हैं, बट स्टॉप लॉस उतना ही हिट करवाते हैं जितना हम अगले ट्रेड में प्रॉफिट कमा सकें, क्योंकि स्टॉप लॉस ऐसा ही होना चाहिए कि अगर आप दो ट्रेड में आपने स्टॉप लॉस हिट किया तो थर्ड ट्रेड जो है वो आपकी रिकवरी ट्रेड हो जानी चाहिए कि आप थर्ड ट्रेड जो कर रहे हो वहाँ पे अगर उसमें प्रॉफिट होता है तो लास्ट की टू ट्रेड्स आपको आप रिकवर कर लो। ये पूरा सीन जो है मनी मैनेजमेंट में आता है, इसके ऊपर ऑलरेडी मैंने वीडियो बना के रखी है, मेक श्योर कि आप उस वीडियो को देख लीजिए, तब आप इस वीडियो को देखिए तो आप और अच्छे से समझोगे, ठीक है। अभी मैंने आपको ये चीज़ बता दी, अभी आप ये चीज़ समझ गए, ठीक है। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे शिप कॉइन की। शिप कॉइन में आते हैं, शिप कॉइन में सेम रेंज बनी यहाँ पे, आप लोग को मैं यहाँ पे टेलीग्राम पे ले जाना चाहूँगा। टेलीग्राम पे आप चलते हैं, ये आप देख सकते हैं यहाँ पर अगर मैं दिखाऊं आपको तो आप देख सकते हो 16 तारीख को मैंने यहाँ पर इस रेंज में मैंने आपको ये ट्रेड दिया था, ठीक है, ये रेंज में ट्रेड थी। मैंने बोला था I will trade SHIB after breakdown और breakout both side alert done, ठीक है। यहाँ पर आप देखो अलर्ट मैंने लगाया था, एक अप साइड का एक डाउन साइड का। अब आते हैं यहाँ पर चार्ट पर, ठीक है।
यहाँ पर देख लीजिए आज तक मेरा अपसाइड का जो है ये पुश नहीं हुआ है, जो मेरी नोटिफिकेशन है कभी नहीं आई, कभी अलर्ट मेरा हिट नहीं हुआ, डाउन साइड का अलर्ट हिट हुआ। मैंने यहीं पर ट्रेड ली, ठीक है, यहाँ पर मैंने इस जगह पर ट्रेड ली। मेरा जो स्टॉप लॉस था ये पिछला स्विंग जो था उसके ऊपर था। मैं आपको स्टॉप लॉस अपना दिखाता हूँ। मैंने बाईबिट पर ट्रेड किया था, अगर आप लोगों को बिलीव नहीं हुआ आप लोग टेलीग्राम पे आइए, मैं आपको स्क्रीनशॉट दे दूंगा ट्रेड का, ठीक है। इस समय बाईबिट मेरा लॉगिन नहीं है यहाँ पर, वरना मैं आपको स्क्रीनशॉट दिखाता। 1.38% का मेरा एसएल था। अब आप देखो मुझे वन रेशियो टू कहाँ पर मिल गया है, मुझे कुछ ही मिनट के अंदर मिल गया। वन आवर का ट्रेड है, one two three four five six seven eight, eight hour के अंदर मुझे अपना यहाँ पर जो है रिवॉर्ड मिल गया। उसके बाद आप देखो मार्केट कितना ज़्यादा गिरी है यहाँ से। आपको कुछ टीए नहीं लगाना था, थोड़ा सा लॉजिक लगाना था। लॉजिक इसके पीछे क्या होता है, थोड़ी सी बात कर लेते हैं कि लॉजिक क्या होता है। लॉजिक यहाँ पर ये होता है कि आप देखो यहाँ पर जो भी ये बॉक्स बनेगा उससे पहले मार्केट या तो इस तरह ऊपर गई होगी या तो मार्केट इस तरह नीचे आई होगी। मैं आपको बताऊं, मैंने आपको बहुत बार वीडियो में बताया, मार्केट थ्री फेज में चलती है। एक होती है अप ट्रेंड, ठीक है, दूसरा होता है मार्केट का साइड वेज, और यहाँ पे तीसरा जो होता है वो होता है डाउन ट्रेंड, ठीक है। तो यहाँ पे तीन फेजेस में मार्केट चलती है, मैंने आपको पहले ही बता रखा है। तो हमें क्या करना है कि हमें इस फेसेस को स्टार्ट होने से पहले पकड़ना है। अब आप देखो यहाँ पर अप ट्रेंड में मार्केट गई तो यहाँ पर साइडवेज हुई मार्केट, यहाँ पे बायर्स और सेलर्स जो हैं वो कंफ्यूज हैं, ठीक है, कि मार्केट को अप साइड ले जाना है या डाउन साइड ले जाना है। हमें कभी मार्केट के अगेंस्ट नहीं चलना है। लोग यूजुअली क्या करते हैं कि मार्केट अगर यहाँ से ऊपर जा रही है तो वो वहाँ पे शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी फाइंड करते हैं, मुझे शॉर्ट मिल जाए मैं एकदम टॉप से शॉर्ट करूंगा। और कभी-कभी उनको टॉप से शॉर्ट मिल भी गया तो वो 10-20% से ज़्यादा का प्रॉफिट ले नहीं पाते हैं, उनको प्रॉफिट देख के खुश हो जाते हैं और उसी टॉप को कैच करने के चक्कर में प्रीवियसली वो 100% का लॉस कर चुके होते हैं ऑलरेडी। बट हमें एज अ ट्रेडर क्या करना है, हमें एज अ ट्रेडर हमेशा यही करना है, हमें ट्रेंड के साथ चलना है। इससे क्या होगा, जब कभी भी ट्रेंड रिवर्सल होगा हमारे दो से तीन स्टॉप लॉस जो है वो एक साथ हिट हो जाएंगे, ठीक है। हम ट्रेंड के साथ चल रहे हैं, हमारे दो तीन स्टॉप लॉस हिट हो गए। अगर ट्रेंड रिवर्सल हो रहा है लेकिन हमें पता नहीं लग रहा कि ट्रेंड रिवर्स हो रहा है और हमारे दो तीन स्टॉप लॉस हिट हुए, तो हमें थोड़ा सा ट्रेडिंग से ब्रेक ले लेना है, हमें नए ट्रेंड का वेट करना है। स्टॉप लॉस हमेशा कहाँ हिट होते हैं, अप ट्रेंड में कभी नहीं हिट होते, डाउन ट्रेंड में कभी नहीं हिट होते, हिट होते हैं इसी वॉलेटाइल मार्केट में। तो इसमें हमें ट्रेड नहीं करना है। ये जो वॉलेटाइल मार्केट है यहाँ पे हमें परफेक्ट ब्रेकआउट और ब्रेकडाउन का वेट करना है। अब लोग कहते हैं जब ये मार्केट चल रही होती है कि अगर तुम ट्रेडर हो तो मुझे बताओ कि मार्केट नीचे जाएगी यहाँ से ऊपर जाएगी। देखो दोस्त, ऐसा नहीं होता है। एज अ ट्रेडर हमें दोनों साइड देखना पड़ता है। अगर मार्केट ब्रेकआउट हो रही है हम ब्रेकआउट की साइड जाएंगे, ब्रेकडाउन हो रही है ब्रेकडाउन की साइड। हमें क्या करना है, एज अ ट्रेडर अपना कैपिटल यहाँ पे बचा के रखना है। किसी बहुत सही आदमी ने ये चीज़ कही है कि कैपिटल अगर आपका बचा हुआ है, अगर आपके पास कैपिटल है तो मार्केट डेली आपको अपॉर्चुनिटी देगी, आपके पास कैपिटल नहीं है तो आपको मार्केट अपॉर्चुनिटी नहीं देगी। मैंने अपने स्टेजिंग स्टेज मतलब जो ये मेरा लर्निंग फेज था, जब मैंने स्टार्ट किया था लर्निंग स्टेज में मैंने सबसे बड़ी गलती क्या की थी, मैं पैसे कमा तो लेता था बट ये जो मेरा यहाँ पर कोई भी ट्रेड हुई, मैंने दो चार ट्रेड में कमा लिया, पर मैं पांचवी ट्रेड में मनी मैनेजमेंट ना होने की वजह से मैं सारे के सारे पैसे गवा देता था। तो ये चीज़ आपको नहीं करनी है। आप अगर पैसा अपना बचा के रखते हो, अगर आप चार दिन गलत ट्रेड करते हो और एक दिन आप अच्छी ट्रेड करते हो, मैं किसी दिन अपना फॉरेक्स का अकाउंट आप लोग को दिखाऊंगा, मेरे साथ ऐसा ऐसा वीक जाता है मैं पूरे वीक प्रॉफिट ही नहीं अर्न कर पाता हूँ। मेरा सेटअप सेम रहता है। वीक में आपको पता होगा कि यहाँ पे मंडे को मैं ट्रेड नहीं करता हूँ, फॉरेक्स में वॉलेटाइल रहती है, ट्यूसडे, वेडनेसडे, थर्सडे, फ्राइडे, ठीक है, चार दिन मैं ट्रेड करता हूँ, उसमें भी एक दिन मैं बिजी हो गया तो मैं तीन दिन अगर मेरा गलत ट्रेड चला गया तो मैं उसके बाद एक दो दिन रेस्ट मिलता है, सैटरडे संडे को मैं अच्छे से एनालिसिस करता हूँ, फिर मुझे एक अच्छा प्रॉफिट देखने को मिल जाता है अपने अकाउंट में, क्योंकि मेरे पास मनी मैनेजमेंट में मनी मैनेजमेंट है। मैं एक हफ्ते में जितना गंवाता हूँ मुझे पता है मैं अगले हफ्ते उसको दो दिन के अंदर रिकवर कर सकता हूँ। तो अगर आपके पास ये क्वालिटी है ट्रेडिंग में तो आप मेरा विश्वास मानिए आप बहुत अच्छा प्रॉफिट अर्न कर सकते हो मार्केट से, और आपको यहाँ पर कोई भी लॉस जो है वो नहीं होने वाला। आपको लॉस होगा बट वो रिकवर हो जाएगा बहुत जल्दी। तो शिब में मैंने यहाँ पे आपको समझा दिया, मैंने आपको एग्जांपल भी दिखा दिया किस तरह में ट्रेडिंग करनी है। उसके बाद अब बात कर लेते हैं, ठीक है, यहाँ पे etherum की। etherum में मैं आपको ट्रेड दिखाता हूँ। अब आप यहाँ पर देखिए, ठीक है, आप थोड़ा सा यहाँ पर फोकस कीजिएगा। यहाँ पर 27 को आप देखो, यहाँ पे मार्केट जो पूरी तरीके से साइडवेज चली गई, यहाँ पे ना बायर्स है ना सेलर है। 28 तक मार्केट साइडवेज रही। अब आप ये ब्रेकआउट देखने की कोशिश करो, कितना बड़ा ब्रेकआउट है, ठीक है। आप टू आवर्स पे देखो, यहाँ पर इतना बड़ा ब्रेकआउट हुआ। उसके बाद आप यहाँ पर देखो, आप इसको मैं छोटे टाइम फ्रेम पे आपको लेके जाता हूँ, आप लोग को स्टॉप लॉस यहाँ पर कैसे लगाना है ये आपको छोटे टाइम फ्रेम पर समझ में आएगा, ठीक है। आपको ज़्यादा कुछ टीए नहीं लगाना, ट्रेडिंग को जितना लोगों ने यहाँ पे बना के रखा है मुश्किल, उतना मुश्किल है नहीं। यहाँ पे मैं दो एग्जाम्पल दिखाऊंगा आपको etherum में, तो उसके बारे में बात करते हैं। अब आप देखो यहाँ पर ब्रेकआउट हुआ, आपको क्या करना है, आपको पंद्रह मिनट में मैं दिखाता हूँ और अच्छे से आप समझोगे। हो सकता है कि वीडियो थोड़ा सा लंबा हो जाए, यहाँ पे तेरह चौदह मिनट का वीडियो हो, हो चुका है, बट अगर आप इसको समझ जाते हो तो आप बहुत अच्छा प्रॉफिट जो है यहाँ से मार्केट में अर्न करके जाओगे, ठीक है। तो थोड़ा सा यहाँ पे पीछे चलते हैं, इसीलिए मैंने हॉरिजॉन्टल रे लगा के रखी है यहाँ पे, वरना फिर काफ़ी मुश्किल हो जाता। अब जैसा मैंने आपको पिछली वीडियो में बता, पिछले यहाँ पे चार्ट पे आपको बताया था, मार्केट में ये मूव कब होगा, मैं आपको दिखा देता हूँ। मार्केट में ये मूव तभी होगा, या तो मार्केट इस तरह गिरेगी फिर साइडवेज होगी, या तो मार्केट उठेगी फिर साइडवेज होगी। हमने यहाँ पर शिब में क्या देखा था, ठीक है, शिब में हमने देखा था मार्केट उठी और साइडवेज हुई। अब etherum में हम क्या देख रहे हैं, गिरने के बाद साइडवेज हुई, ठीक है। अब आप देखो यहाँ पर मार्केट साइडवेज हुई, यहाँ पे नीचे दो बार विक बनी, विक पे हम ट्रेड नहीं लेंगे पंद्रह मिनट में। अब आप देखो, आप ये देखो, सबसे पहले ये कैंडल देखना, आपको कितना अच्छा वॉल्यूम मिला। इस कैंडल पे आपको ट्रेड लेनी होती है, अगर आप थोड़े एक्सपीरियंसड हो तो ले सकते हो। यहाँ पर आपका अलर्ट हिट हो जाएगा। इस कैंडल पर मान लीजिए आपने ट्रेड लिया, आपको ट्रेड लेते दो चार मिनट लग गया, दो मिनट लग गया, तीन मिनट लग गया, ठीक है, क्योंकि ये पंद्रह मिनट की कैंडल है तो दो चार मिनट चलिए आपको लग गया। आपका जो एसएल होगा इस कैंडल के नीचे होगा वन पॉइंट फोर एट परसेंट, और आप कितने जल्दी आपको ये प्रॉफिट मिलता है, आप यहीं तक चलते हैं, ठीक है।
थ्री परसेंट के नियर अबाउट two point five percent के नियर अबाउट आपको प्रॉफिट यहाँ मिल गया। सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर आप देखो फोर फिफ्टीन से लेके सिक्स तक आपसे डेढ़ घंटे के अंदर आपका वन रेशियो टू वाला रिस्क रिवार्ड जो है मेंटेन हो गया। अब थोड़ी सी एक टेक्निकल बात यहाँ पर कर लेते हैं कि इसका टारगेट क्या रखना है जब हमें यहाँ से ब्रेकआउट हो। इसकी जितनी हाइट है इस बॉक्स की, इतना हम यहाँ से टारगेट रखेंगे। अब आप देखिए यहाँ पर कहाँ गया ये हॉरिजॉन्टल लाइन, मैं दिखा देता हूँ आपको हॉरिजॉन्टल रे, ये हमारा टारगेट होगा, ठीक है। अब आप अगर स्टॉप लॉस ट्रेल कर सकते हो, आप यहाँ पे टारगेट लेकर एग्जिट हो जाओगे, वरना आप स्टॉप लॉस ट्रेल भी करोगे तो आपका स्टॉप लॉस यहाँ हिट हो जाएगा। अगर आपने प्रॉफिट को यहाँ पे इस स्विंग के नीचे स्टॉप लॉस लगा दोगे, यहाँ तक का प्रॉफिट आप मेंटेन करोगे, यहाँ तक गया आप यहाँ पे स्टॉप लॉस लगा दोगे, आगे जाके ये वॉलेटाइल मार्केट है, crypto मार्केट में होता है, जो एक्सचेंजेस होते हैं वो खुद ही स्टॉप लॉस हिट कर देते हैं। तो आप यहाँ पर छोटा छोटा स्कैल्प करके एक दिन में पाँच पाँच दस दस ट्रेड लेके आप अच्छा खासा प्रॉफिट अर्न कर सकते हो। इसमें अगर आप मास्टरी कर लेते हो, बस आपको करना ये है कि आपको ट्रेंड के साथ जाना है। यहाँ पे आपको एक अलर्ट लगाना है, ठीक है, यहाँ पर आपको एक अलर्ट लगाना है। हाँ, एक ट्रेड में बताऊं आपको अवॉइड करनी है यहाँ पर, ठीक है, आप इसका एक्सेप्शन बोल सकते हैं। मान लीजिए आप कभी कुछ कर रहे हो, ठीक है, आपको अलर्ट आता है, आप नहीं देख पाते हो, और मार्केट एक ही कैंडल में कभी बहुत बड़ा डंप लेती है और यहाँ से जितनी इसकी हाइट है, ठीक है, यहाँ पर मैं बात कर लेता हूँ आपको, कभी वो मार्केट में कभी पाँच महीने छः महीने में एक बार होता है, ठीक है, डेली नहीं होता वो। ये मार्केट यहाँ तक है और आपको एक कैंडल ऐसे मिलती है कि यहाँ से कैंडल गिरती है इस तरह और एक ही कैंडल में टारगेट अचीव कर लेती है, आपको ट्रेड नहीं लेनी है। फिर चाहे अप साइड हो या डाउन साइड हो, अगर मार्केट ने टारगेट अचीव कर लिया तो हम ट्रेड वो नहीं लेने वाले हैं, इस बात का आप ध्यान रखना, ठीक है। अगर वीडियो में कुछ अच्छा लग रहा हो तो मेक श्योर कि वीडियो को आप लाइक कर दीजिए, काफ़ी मेहनत लगती है वीडियो बनाने में, ठीक है। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं इस तरह की, ठीक है। सबसे पहले चलते हैं वन आवर के चार्ट पे। अब आप देखिए जो मैंने आपको क्राइटेरिया बताया था, यहाँ पे मार्केट में क्या हुआ है, ठीक है। यहाँ पर भी एक हॉरिजॉन्टल रे रख देते हैं जिससे हमें थोड़ी सी आसानी हो। देखिए यहाँ पर मार्केट फिर अपसाइड गया, जैसे मैंने आपको यहाँ पर बताया था कि मार्केट इस तरह से अपसाइड गया और यहाँ पे साइडवेज हो गया। नो मैटर मार्केट यहाँ से ऊपर भी जा सकती है और मार्केट यहाँ से नीचे भी जा सकती है। हम क्या करेंगे, हमारा पहला काम होगा हम बॉक्स बनाएंगे। बॉक्स बनाने के बाद हम यहाँ पे अपना सिलेक्ट करेंगे इसको। बॉक्स बनाने के बाद एक सेकेंड, इसको सिलेक्ट करने के बाद हम यहाँ पर पहला एक अलर्ट लगाएंगे इस जगह पर, ठीक है। दूसरा हम अलर्ट लगाएंगे अपना इस जगह पर। अब आप देखो यहाँ पर ऊपर गया, मार्केट वोलेटाइल हो गई, अभी भी मार्केट यहाँ पे ब्रेक नहीं करी। अब देखो मार्केट यहाँ पे ब्रेक किया तो आप वॉल्यूम देखो बस एक बार, इस कैंडल के वॉल्यूम को आप देखो। आपने यहाँ पे कहीं पे ट्रेड लिया, ठीक है, आपका स्टॉप लॉस जो हुआ टू परसेंट का स्टॉप लॉस हुआ। आप यहाँ पे प्रॉफिट देखो अपना, आपका सिक्स परसेंट का प्रॉफिट, वन रेशियो टू की बात करोगे आपका फोर परसेंट यहीं पर अचीव हो जा रहा है, ठीक है। बात करते हैं यहाँ पे टारगेट की कि हमारा टारगेट क्या रहने वाला है। अगर हम करने वाले हैं यहाँ पर ही इसको करने वाले हैं तो यहाँ से लेकर चलते हैं, हमारा टारगेट ये रहने वाला है, ठीक है। यहाँ पे रिस्क टू रिवॉर्ड बात करेंगे, हमारा यहाँ पर जो स्टॉप लॉस था वो था हमारा दो परसेंट का, और अगर आप यहाँ प्रॉफिट की बात करेंगे छः परसेंट का, वन रेशियो थ्री मेंटेन हो रहा है। आप अगर इस तरह की तीन ट्रेड करते हो और आपका तीन में स्टॉप लॉस हिट होता है और चौथी ट्रेड आप करते हो और आपका एक ट्रेड में प्रॉफिट होता है, आपका प्रॉफिट एंड लॉस इक्वल हो जाएगा, ठीक है।
ये की ऑफ सक्सेस यही होती है ट्रेडिंग की, अगर आपके पास मनी मैनेजमेंट है तो आप कर सकते हो। ये मेरा बहुत फेवरेट सेटअप था, मैंने बहुत दिन बाद किसी के साथ शेयर किया है। तो अगर आप इस ट्रेड सेटअप को फॉलो कर रहे हैं, आपको प्रॉफिट हो रहा है, तो मेक श्योर अपने डिस्कशन ग्रुप में हमारे आप जरूर शेयर कीजिए, मुझे टैग कीजिए, बताइए कोई प्रॉब्लम आ रही है आप बताइए। कमेंट में वीडियो के जितने भी कमेंट होते हैं मैं सारे कमेंट्स पढ़ता हूँ, आप देख सकते हो, सबको मैं लाइक करता हूँ, जो मुझे अच्छे लगते हैं मैं उसको पिन भी कर देता हूँ। तो जो चीज़ें आप मुझे बता सकते हो, बस वीडियो को आपको लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, डिस्कशन ग्रुप में आप सबको आना है, आप सब वहाँ पे आइए, वहाँ पे हम बातें करेंगे। कोई भी चीज़ें होंगी, आप कोई भी डिस्कशन होगा इससे रिलेटेड तो आप मुझे बता सकते हैं, मैं हमेशा एक्टिव रहता हूँ। जिसका लॉजिकल क्वेश्चन होता है मैं उसका रिप्लाई जरूर करता हूँ। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you so much.